Welcome to the G-Ro Academy. आज हम डिस्कस करेंगे FACTOR OF SAFETY के बारे में, जिसे हम हिंदी में सुरक्षा गुणांक कहते हैं। हमने स्ट्रेस और STRAIN पहले ही कवर किया हुआ है, उसके कड़ी का ये चौथा है जिसमें हम FACTOR OF SAFETY को देखेंगे। सेफ्टी या सुरक्षा कहने का मतलब ये है कि आप जहाँ पे काम करते हो और उसका जो मैक्सिमम लिमिट होता है, क्योंकि हर एक चीज़ का एक लिमिट होता है। तो वैसे ही किसी मटेरियल की यदि हम बात करें कि हम उस मटेरियल को कितने बल में हम काम कर रहे हैं और उस मटेरियल की भी तो अपनी कैपेसिटी होगी जिसे हम उसका मैक्सिमम बोलेंगे। तो जो मैक्सिमम होगा और जो वर्किंग होगा, जो वो काम कर रहा होगा, मतलब मैक्सिमम से यदि वो नीचे में ही काम कर रहा होगा तभी वो सेफ होगा। तो ऐसे ही हम FACTOR OF SAFETY या सुरक्षा गुणांक होगा क्या, इस चीज़ को जानने के लिए हमें पहले ये जानना होगा कि उसका मैक्सिमम लिमिट क्या होगा और वैसे ही उसका जो काम कर रहा है वो वाला लिमिट क्या होगा। तो अल्टीमेट स्ट्रेस बोलते हैं, जिसको अधिकतम प्रतिबल बोलते हैं हम हिंदी में। ये हमने स्ट्रेस STRAIN कर्व जो पढ़ा है उसमें हमने देखा था कि अल्टीमेट स्ट्रेस जो होगा, हम बात करें कभी भी जब स्ट्रेस की बात करते हैं तो स्ट्रेस के लिए फॉर्मूला क्या होता है, लोड, हम यही देखते हैं, और डिवाइडेड बाय उसका क्या होता है, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, ये तो हमें पता है। तो यदि स्ट्रेस की बात करेगा तो फिक्स है, load upon area of cross section तो आएगा ही। यदि वो अल्टीमेट स्ट्रेस की बात करता है तो लोड भी हमारा अल्टीमेट होगा, सीधी सी बात है। जितनी उसकी अधिकतम जो उसमें लोड होगा बटा उसका आ, क्या बोलना चाहिए, क्षेत्रफल जिसका हम बोलते हैं, तो इसका जो रेशियो होगा वही उसका अल्टीमेट स्ट्रेस कहलाएगा, अधिकतम प्रतिबल जिसे हम कहेंगे। ये फॉर्मूला वाइज डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या फिर कभी-कभी क्वेश्चंस में कैलकुलेट करने के लिए बोलता है कि उसका अल्टीमेट स्ट्रेस आप कैलकुलेट कीजिए, तो आपको यही फॉर्मूला लगाना है, ultimate load upon area of cross section, जो आप हमेशा से लगाते आ रहे हो। नेक्स्ट हम इसके वर्किंग की बात करते हैं कि वर्किंग क्या होगा। वर्किंग को हिंदी में क्या कहेंगे हम, कार्यकारी प्रतिबल। तो जिसे हम सेफ स्ट्रेस कहें या फिर हम वर्किंग स्ट्रेस कहें, एक ही मतलब है ये। हिंदी में इसी की हम बात करें तो इसको हम लिख सकते हैं कार्यकारी प्रतिबल, जिसमें वो काम करेगा। तो जैसे हम उसके लिए फॉर्मूला निकाले, वैसे ही यदि हम इसके लिए फॉर्मूला जनरेट करें तो वो क्या हो जाएगा, सेफ स्ट्रेस। स्ट्रेस के लिए फिर मैंने वही बात किया कि लोड अपॉन एरिया तो होगा ही, तो जब सेफ स्ट्रेस की बात करेगा तो सेफ लोड होगा या फिर वर्किंग लोड होगा, आप जो भी बोलिए। तो safe load upon area of cross section, यहाँ पर भी वही काम होगा, या working load upon area of cross section. तो ये जो दोनों चीज़ होंगे उससे हम ये स्ट्रेस निकाल लेते हैं, और ये स्ट्रेस का ही रेशियो जो होता है उसको हम कहते हैं FACTOR OF SAFETY। इसलिए हमारा फॉर्मूला बन जाएगा FACTOR OF SAFETY equals to Ultimate stress upon working stress, उसका जो मैक्सिमम स्ट्रेस था बटा उसका सेफ स्ट्रेस जिसमें वो काम करता है। तो इन दोनों का जो अनुपात होगा उसको ही हम सुरक्षा गुणांक कहते हैं। तो एग्जाम में जो क्वेश्चंस आएगा वो डायरेक्ट ये फॉर्मूला होगा कि सुरक्षा गुणांक का सूत्र बताइए, और वो क्या होगा, अधिकतम प्रतिबल बटा कार्यकारी प्रतिबल। तो इससे हमको निकल जाता है उसका FACTOR OF SAFETY के बारे में। किसी भी चीज़ का FACTOR OF SAFETY जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आपको किसी का FACTOR OF SAFETY पता होगा तभी आप ये जान पाएंगे कि आप अपना वर्किंग स्ट्रेस कहाँ तक बढ़ा सकते हैं, मतलब किस जोन में आप काम कर सकते हैं, कितना एक्स्ट्रा लोड उससे आप ले सकते हैं, कितना एक्स्ट्रा काम आप उससे ले सकते हैं, ये समझ में आता है यदि आपको उसका FACTOR OF SAFETY पता होगा। तो इस पर बेस्ड कुछ neumerical questions आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन है, a standard steel bar of 30 mm square cross section. एक बार की बात कर रहा है और वो भी आपको बोल रहा है कि स्क्वायर क्रॉस सेक्शन होगा। मान लीजिए कुछ ऐसा, ये स्क्वायर मतलब इसका भुजा जो होगा वो बराबर होगा, और वो कितना बोल रहा है, 30। तो ए जो है वो बोल रहा है 30 mm है। Is subjected to a tensile stress, ये भी बता रहा है कि उसमें टेंसाइल स्ट्रेस लग रहा है, मतलब कुछ ऐसा बल लग रहा है, बाहर की ओर बल लग रहा है। If FACTOR OF SAFETY is, इसकी एफ ओ एस की बात करें, FACTOR OF SAFETY शॉर्ट में क्या लिखेंगे, एफ ओ एस, ये दिया हुआ है 4। एंड अल्टीमेट स्ट्रेस ये भी आपको दे दिया हुआ है, अल्टीमेट स्ट्रेस ये दिया है हमें 370 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। मैंने आपको कहा था जब भी आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे यहाँ पे ये unit देखिए आप किस में दिया हुआ है, न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। यहाँ पे आपको जो इसकी जो भुजा दिया है वो किस में दिया है, एम एम। अगर एम एम नहीं दिया होता तो हम इसको एम एम में कन्वर्ट कर लेते। चूंकि हमको ए, एक, एक भुजा ए पता है तो इसका क्षेत्रफल हम आसानी से निकाल सकते हैं, ए स्क्वायर होता है, ये आप जानते हो, तो वो हो जाएगा 900 एम एम स्क्वायर, ये हो गया इसका क्षेत्रफल। नेक्स्ट हम देखते हैं और क्या दिया हमें, determine the load to which the bar is subjected. हमें लोड फाइंड करना है जो इसमें काम कर रहा है। हमको अल्टीमेट स्ट्रेस दिया है तो इसमें ये पूछ क्या रहा है, सब्जेक्टेड कहने का मतलब क्या है कि अभी उसमें कितना लोड लगाया जा रहा है या उसका अभी किस बल में उसमें काम किया जा रहा है। मतलब सीधी सी बात है, ये हमसे पूछ रहा है वर्किंग लोड की पूछ रहा है। ध्यान देंगे क्वेश्चन में लोड बोल रहा है, लोड ना कि स्ट्रेस। ये बल पूछ रहा है, बल जानना चाह रहा है, उसका कार्यकारी बल क्या है, कार्यकारी प्रतिबल नहीं पूछ रहा है, ये, ये स्ट्रेस नहीं पूछ रहा है, ये लोड पूछ रहा है, ये एफ के मान पूछ रहा है, ये एफ का वैल्यू पूछ रहा है। इस बात को ध्यान पे रखना है।
अब ये हम कैसे निकालें? तो सबसे पहले हमें दिया गया है एफ ओ एस के बारे में, FACTOR OF SAFETY के बारे में, तो हम यहीं से शुरुआत करते हैं। सो, हम जानते हैं F O S is equals to होता है अल्टीमेट, मैं शॉर्ट में लिखता हूँ तो अल्टीमेट स्ट्रेस ऐसे लिख देता हूँ, और नीचे में होता है वर्किंग स्ट्रेस, ये शॉर्ट में। तो एफ ओ एस हमको दिया है 4 और अल्टीमेट स्ट्रेस दिया है 370 न्यूटन पर M M square divided by working stress, ये हमें नहीं पता। तो अगर हम इसको पक्षांतर करेंगे तो हम ये कैलकुलेट कर सकते हैं, और वो होगा W S is equals to, मतलब कार्यकारी प्रतिबल जो होगा वो क्या होगा, इसके डिवाइस, डिवीज़न में आ जाएगा अपॉन 4 न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। तो ये हो गया हमारा कार्यकारी प्रतिबल। अब हम ये भी जानते हैं कि प्रतिबल का या डब्ल्यू एस का फॉर्मूला क्या होता है, working stress is equals to क्या होगा, working load upon area of cross section, यही फॉर्मूला होता है। भाई जब प्रतिबल दिया है तो बल बटा क्षेत्रफल ही तो लिखेंगे, जब कार्यकारी है तो कार्यकारी बल होगा। तो ये वैल्यू हमको निकल गया 370 बटा चार न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। ये हमें निकालना है जो कि एफ है, और एरिया हमको यहाँ से दिया हुआ है 900 एम एम स्क्वायर। तो सारा डेटा तो हमें मिल गया। तो एफ इज इक्वल्स टू, आप इसको इधर पक्षांतर कर दो तो 370 गुणित 900 बट्टा हो जाएगा 4, M M square M M square cut जाएगा तो आंसर आएगा न्यूटन में। सारा चीज़ क्लियर हो गया। इसको हम सीधा सा सिंप्लीफाई कर देते हैं और हमें डायरेक्ट आंसर मिलेगा 8325 newton, which is the required answer. कुछ एक्स्ट्रा दिमाग लगाना था क्या इस क्वेश्चन पे? सिर्फ इस बात को ध्यान रखना था कि क्वेश्चन ने लोड पूछा है ना कि स्ट्रेस। अधिकतर लोग यहाँ पे क्या करते, सीधा ये फॉर्मूला लगाते और यहाँ से ये जो आंसर आया हमारा 370/4, लोग यही सोचते कि यही पूछा गया और यहीं से ही आंसर रख के आ जाते। और आपके ऑप्शन में ऐसा आंसर मिलेगा भी, डोंट वरी। आपको ध्यान पे रखना है कि आपको निकालना क्या है, आपको लोड निकालना था, इसीलिए हम इधर के एक और स्टेप में आगे बढ़े जहाँ से हमको उसका लोड या फिर उसका फोर्स निकला। तो ज़्यादा कुछ नहीं है, एक दो फॉर्मूले हैं और वही फॉर्मूले आपका सारा न्यूमेरिकल सॉल्व करा रहा है। तो आपको न्यूमेरिकल याद, सॉरी, आपको फॉर्मूले इसके याद रखने हैं। A rod of 560 mm is subjected to a maximum tensile load. Phi दिया हुआ है, जब भी ऐसा फाई लिखता है इसका क्या मतलब होता है, वो उसका डाया दिया हुआ है। कभी भी उसका सामने यदि फाई लिखता है इसका मतलब वो उसके व्यास के बारे में बात कर रहा है। तो व्यास दिया हुआ है 60 M M. Maximum tensile load, maximum की बात कर रहा है लोड 1600 K G. Calculate the stress and strength of material if the FACTOR OF SAFETY is 5। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है।
क्वेश्चन में जो आपको निकालना है, आपको व्यास दे दिया, व्यास से आप क्या निकालते हैं, एरिया निकाल लेते हैं। वेरी गुड। आपको इस बात को समझना है कि क्या क्या दिया है और क्या क्या आपको निकालना है। व्यास दिया है तो व्यास से आप निकालोगे उसका क्षेत्रफल। जब आपको एरिया मिल जाएगा, आपको एरिया मिल जाएगा तो आप स्ट्रेस निकाल लोगे। स्ट्रेस क्या होता है, force per unit area. Force आपको दिया हुआ है, एरिया हम यहाँ से कैलकुलेट किए, दोनों डिवाइड करेंगे, हमको निकल जाएगा स्ट्रेस। स्ट्रेस निकलने के बाद हमें FACTOR OF SAFETY पता है, एफ ओ एस पता है। FACTOR OF SAFETY बराबर क्या होता है, ultimate stress upon working stress, ये दो चीज़ होता है, ये तो आप जानते हो। एफ ओ एस आपको दिया हुआ है, आप अल्टीमेट स्ट्रेस और वर्किंग स्ट्रेस, तो अभी आपको इसमें मैक्सिमम लोड क्या है ये तो लग रहा है ना, ये काम हो रहा है, तो आपको ये वाला स्ट्रेस पता है, वर्किंग स्ट्रेस आपको पता है, ये वाला वैल्यू यहाँ से जो आप निकालोगे ये यहाँ पे पुटअप करना, FACTOR OF SAFETY यहाँ पे पुटअप करना, आपको अल्टीमेट स्ट्रेस जो है इसका निकल जाएगा। मतलब डायरेक्टली ये क्या बोला है, स्ट्रेंथ की बात कर रहा है, तो डायरेक्टली उसकी स्ट्रेंथ कभी भी केवल स्ट्रेंथ क्वेश्चन में पूछे, इसका मतलब वो उसके अल्टीमेट स्ट्रेंथ या फिर अल्टीमेट स्ट्रेस की बात कर रहा है। आपसे पूछा जाता है कि आपका स्ट्रेंथ क्या है, मतलब आपकी मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी है, तो मैक्सिमम मतलब अल्टीमेट स्ट्रेंथ की बात वो कर रहा है। क्वेश्चन ने केवल स्ट्रेंथ लिखा था, मैक्सिमम नहीं लिखा था, तो आपको समझना होगा कि आपने जो स्ट्रेस निकाला है वो वर्किंग है और आपको इस फॉर्मूले से ये निकालना है, क्योंकि मिस्टेक यहाँ पे क्या करते हैं आप, इस जो वैल्यू आता उसको यहाँ पे पुटअप करके ये वाला आंसर आप निकाल लेते हैं, ये नहीं करना, आपको पूछा है अल्टीमेट। यह पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ रहा है, सारा डेटा आप पुटअप कीजिएगा, पुटअप करके आंसर निकालिए, आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, मैक्सिमम चांसेस हैं ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के आने के, तो आप इसको सीरियसली पे लीजिए और क्वेश्चंस का आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताइए। यदि आपसे नहीं होता है तब भी आप बताइए, मैं इसका सॉल्यूशन आपको दे दूंगा। सो, अभी के लिए बस इतना ही। Stay safe, keep learning and thank you.